नमस्कार दोस्तों, मैं विमलेश गौतम और आप देख रहे हैं ट्रिपल BBB Overseas. दोस्तों, आज बहुत ही अच्छा दिन है। आज हमारे पास में बहुत अच्छी खुशखबरी आई है। खुशखबरी ये है कि जिन लोगों ने पोलैंड में अप्लाई किया था, जिनके वर्क परमिट प्रतीक्षित थे, वो वर्क परमिट आ चुके हैं। अभी हमारे पास में 11 लोगों के वर्क परमिट प्राप्त हो चुके हैं। दोस्तों, पोलैंड में प्रोसेस देखा जाए तो दिसंबर, जनवरी, फरवरी में स्लो प्रोसेस थी, इसलिए ये वर्क परमिट जो कि फरवरी में आने वाले थे वो हमें फरवरी में रिसीव ना होके हमें आज रिसीव हुए हैं। और कुछ प्रोसेस जो दिसंबर में मिस स्नोफॉल का प्रोसेस रहता है, ऑब्वियसली उसकी वजह से भी थोड़ा इफेक्ट पड़ता है, लेकिन वो ज़्यादा इफेक्ट नहीं था। जनवरी महीने में ओमिक्रॉन का असर बहुत खतरनाक था, उसका इफेक्ट पड़ा था, और अभी यूक्रेन का असर है, तो इन दोनों का असर इतना रहा कि चीज़ों पर असर था। लेकिन अभी यूक्रेन के का जो अभी असर है वो ख़त्म हो गया। यूक्रेन रशिया का वॉर है, उसका असर काफ़ी हद तक ख़त्म होने वाला है। सो दोस्तों, ये जो एक इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जो काम अटका था वो होने लगा, काम रुका था उस टाइम पर कई लोगों को थोड़ी सी निराशा आने लगी थी कि काम होगा कि नहीं होगा, अभी यूक्रेन में ऐसा हो रहा, ये होने वाला है, वो होने वाला है। अलग-अलग दिमाग में अलग-अलग चीज़ें आ रही थी और कई लोगों को लग रहा था कि शायद उनको पोलैंड से चेंज करके दूसरी कंट्री में चले जाना चाहिए। भले उन्होंने छः महीने, आठ महीने या नौ महीने का भी इंतज़ार किया, वो लोग भी ऐसा सोचने लगे थे कि अगर हमें यहाँ से चेंज करके दूसरी जगह कर लेना चाहिए, लेकिन उनके वर्क परमिट आ चुके हैं, सॉफ्ट कॉपी आ चुकी है, अब हार्ड कॉपी आने वाली है। सो दोस्तों, एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि धैर्य रखना बहुत ज़रूरी है। यहाँ से अगर आपको कोई चीज़ कमिट की जाएगी तो कमिटमेंट की चीज़ें ज़रूर पूरी होंगी। समय के ऊपर हमारा कंट्रोल नहीं होगा, क्योंकि समय ऐसा होता है कि ऑब्वियसली इसमें कई चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। समय में पोलैंड गवर्नमेंट है, ऑब्वियसली वो भी इन्वॉल्व है इसमें। अभी जो इफेक्ट थे, जैसे स्नोफॉल हो असर पड़ता है, ओमिक्रॉन का असर था उसका असर पड़ता है, यूक्रेन का जो वॉर हुआ वहाँ से 22 लाख लोग पोलैंड पहुँच चुके, उसका भी असर पड़ता है। लेकिन अल्टीमेटली काम हुआ, मीन्स समय लग सकता है, काम ज़रूर होगा। और इसके आपने कई उदाहरण देखे होंगे, कई लोगों ने वीडियो के माध्यम से भी इस चीज़ को बताया कि यहाँ पर काम होता है लेकिन समय लगता है। अगर काम नहीं होगा तो उसको क्लियर मना कर दिया जाएगा कि आपका काम नहीं होगा। जैसे अभी देखो, कल का ही वीडियो अगर आप देखेंगे, कल के वीडियो मिस्टर इम्तियाज़ शेख, उनका वीडियो आपने देखा होगा, 49 की एज में हमने उनका सिंगापुर का वर्क परमिट वीज़ा लगाया डीजल मैकेनिक के लिए। दोस्तों, कितनी बड़ी अचीवमेंट है हमारी कंपनी की लाइफ में। जो 12 साल का पीरियड है, 12 साल का करियर पीरियड है, उस पीरियड में कहा जाए तो अभी तक हमने 49 ईयर का कोई वीज़ा नहीं लगाया। कल हमारा वीज़ा इस परसों हमारा वीज़ा इश्यू हुआ था। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये कि काम हो रहा है। जिन लोगों के एप्लीकेशंस, चाहे वो सिंगापुर में हो, सिंगापुर में अभी कई लोगों के इंटरव्यूज हो चुके हैं, कुछ लोगों का फाइनल इंटरव्यू भी हो गया, कुछ लोगों का सिलेक्शन भी हो गया, कुछ का वीज़ा एप्लीकेशन होने वाला है। तो दोस्तों, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो भी एप्लीकेशंस इन है जो भी एप्लीकेशंस हमारे यहाँ पर प्रोसेस में है उनका सभी का काम होगा, चाहे वो किसी भी देश का हो। सिंगापुर की बात करें तो सिंगापुर का प्रोसेस शुरू हो गया, वीज़ा निकलना चालू हो गया। इट मीन्स कि अभी सबको धीरे धीरे करके प्रोसेस कर दिया जाएगा। और जिनका प्रोसेस सपोज कीजिए किसी का इंटरव्यू नहीं हो पाता क्लियर, तो उसको हम ट्रेन करेंगे, गाइड करेंगे जिससे कि वो इंटरव्यू क्वालिफाई कर सकें। और मलेशिया की बात करें तो मलेशिया में अभी हम फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक में एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मलेशिया का वीज़ा आना शुरू हो जाएगा। और सर्बिया में जो प्रोसेस था, कुछ समय बाद सर्बिया का भी अपडेट मिलेगा। पोलैंड का भी आपको अपडेट मिल ही रहा है कि आप आज हमारे 11 वर्क परमिट आए। तो हमारे पास जिन कंट्रीज़ का काम हम कर रहे हैं उन कंट्रीज़ का अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा, क्योंकि हमारे पास में जो काम है जिसके ऊपर हम काम कर रहे हैं, जो भी क्लाइंट के साथ में काम कर रहे हैं, मिस जो भी चीज़ें हैं पहले हम वेरीफाई करते हैं और हमें कॉन्फिडेंस होता है उसके हिसाब से हम चीज़ें आगे अपडेट करते हैं। अगर हमारे पास में कोई अपडेट नहीं होगा तो फिर हम आपको किसी को रॉन्ग कमिटमेंट नहीं करेंगे या फिर कुछ ऐसा अनुमान लगा के आइडिया मिस ऐसा कुछ नहीं बोलेंगे कि ऐसा होना चाहिए, ऐसा होगा, वैसा होगा, बिल्कुल नहीं। जो होगा, जो हमें क्लाइंट की तरफ से कंफर्मेशन आएगा उसी हिसाब से हम सामने किसी को भी मैसेज देते हैं। अगर समय अनिश्चित है तो अनिश्चित के हिसाब से, लेकिन काम होगा वो गारंटी। अगर काम नहीं होगा वो पहले से क्लियरिटी हो जाएगी। किसी का भी आप प्रोफाइल देख लेंगे, सिंगापुर में अभी आपको back to back one week two week के अंदर आपको वीज़ा निकलना शुरू हो जाएंगे और फ्लाई शुरू होगा। ये, ये मान लीजिए फर्स्ट वीक में फ्लाई शुरू हो जाएगा। अभी जिनका कल वीज़ा, परसों वीज़ा आया था ना, उनका फ्लाई फर्स्ट वीक में या सेकेंड वीक में एक्सपेक्टेड है। तो जैसे उनका फ्लाई होगा उसके बाद में एवरी वीक या एवरी टू वीक में सिंगापुर की रेगुलर फ्लाइट्स होंगे, वहाँ पर हमारे कई कैंडिडेट्स का मिस वीज़ा आता रहेगा और फ्लाइट होती रहेगी। वैसे मलेशिया की बात करेंगे तो मलेशिया में एक बहुत बड़ा बैच मई महीने में जाने वाला है, जिसमें हमारा टारगेट है अप्रोक्सीमेटली 50 के आसपास लोग फ्लाई करेंगे और शायद विद इन मई मन महीने के अंदर शायद 100 लोग भी हो सकते हैं। तो दोस्तों, जिन लोगों ने जहाँ पे भी अप्लाई किया हो वो इन चीज़ों को ध्यान में रखें कि जो भी चीज़ें यहाँ पर होती हैं डेफिनेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं और उन चीज़ों को प्रॉपर ध्यान मीन्स जो भी हम किसी को शेयर करते हैं ट्रांसपेरेंसी काफ़ी हद तक मेंटेन की जाती है। और इसके अलावा इसमें से जो भी अभी जैसे लेट होता है कुछ धीरे धीरे करके आने वाले टाइम पर ये समय भी कम होने लगेगा। अभी कई चीज़ें ऐसी हैं जो एडवांस होती जा रही हैं और उसके हिसाब से प्रोसेस की समय अवधि कम होती जा रही है। सो दोस्तों, जिन लोगों ने अप्लाई किया वो लोग भी निश्चिंत रहें और जो लोग प्लान कर रहे हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अब उनको एक एक करके गुड न्यूज़ मिलना शुरू हो जाएगी, वो किसी भी देश की हो। अभी हम फिलहाल और अदर कंट्रीज़ का काम नहीं कर रहे हैं। अभी हमारे पास में जो भी काम है वो काम सिंगापुर, मलेशिया, सर्बिया और यूरोप मीन्स पोलैंड, सिर्फ चार देशों का काम है, जिसमें से अभी तीन देशों का काम रनिंग चल रहा है। सर्बिया का काम मेरे सर्बिया पहुंचने के बाद होगा, लेकिन काम उसका भी होगा। सो चारों देश के ऊपर जो भी इंक्वायरीज हैं, जो लोग भी प्लानिंग करने वाले हैं वो लोग डेफिनेटली प्लान कर सकते हैं।
अगर उनको सेमिनार्स में आके प्रोसेस करना है तो सेमिनार में आके प्रोसेस कर सकते हैं, पोलैंड के लिए भी कर सकते हैं, मलेशिया के लिए भी कर सकते हैं, सिंगापुर के लिए भी कर सकते हैं, सर्बिया के लिए भी कर सकते हैं। पोलैंड के लिए अभी कुछ और वैकेंसीज के ऊपर शायद हम अगले वीक में कुछ वीडियोज बनाएंगे, क्योंकि हमारे एक दो क्लाइंट्स और जुड़ रहे हैं जो क्लाइंट हमें और भी वैकेंसीज देने वाले हैं। दोस्तों अभी चीज़ों को आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट किया जाएगा। हमारे पास जिन लोगों के वर्क परमिट आए हैं, 11 लोगों के, उनको सबसे पहले बधाई हो, क्योंकि उन लोगों ने धैर्य रखा, उन लोगों ने प्रोसेस किया और उन 11 लोगों को बहुत बहुत बधाई। अब वो इंतज़ार जो कर रहे थे, इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हो गई है। अब हम वेट करेंगे इसमें जो हार्ड कॉपी आएगी उसके लिए और वीएफएस सबमिशन के लिए। और जिन लोगों का री अपील के लिए डाला गया, मिस री इशू के लिए डाला गया है, उन लोगों का भी वर्क परमिट अगले महीने में हमें रिसीव हो जाएगा। अभी प्रोसेस सीक्वेंस बाई सीक्वेंस आगे बढ़ेगी। जैसे कि पहले दिल्ली का अपॉइंटमेंट नहीं मिलता था तो कोलकाता का भी नहीं मिलता था, लेकिन अब कोलकाता का अपॉइंटमेंट कुछ कुछ मिलने लगा। अभी हमने लास्ट में भी कुछ लोगों का अपॉइंटमेंट्स लिया था, बट पॉइंट ये है कि उस टाइम पर अभी चीज़ों को प्रोसेस करने में समय प्रॉपर नहीं था और सैलरी का इश्यू था, सैलरी रिवाइज होकर आई है। अभी जो वर्क परमिट आया है इसमें सैलरी रिवाइज रिवाइज होकर आई है, तो अभी सबमिशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। दोस्तों जो हमारे पास वर्क परमिट आया है उसमें से मिस्टर चक्रधर सेठी, इसमें से terms and condition almost same है। मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें इसमें बता दूंगा। मैं ये जो वर्क परमिट है, वर्क परमिट में मिस्टर चक्रधर सेठी का वर्क परमिट है, ये उड़ी मिस बेसिकली उड़ीसा के हैं और चेन्नई में है और इनका इनको सैलरी ऑफर हुई है थ्री ज़ीरो वन ज़ीरो और इनका जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है ना वो दो साल का कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रहेगा और सेम टर्म सबके लिए रहेगा, सिर्फ नाम और सिटी चेंज हो जाएगी। नेक्स्ट कैंडिडेट है मिस्टर देवाशीष सिन्हा, बेसिकली वो असम से हैं और इनका जो एड्रेस रहेगा वो पुणे का रहेगा, इनका भी सेम ऑफर रहेगा, same to same. Mister Gurbir Singh, ये पंजाब से हैं, दिल्ली में रहते हैं, इनका भी सेम टू सेम ऑफर है और मिस सैलरी और कॉन्ट्रैक्ट पीरियड सब कुछ बराबर है। मिस्टर मोहम्मद नाविल, मोहम्मद नाविल जी ये लखनऊ से हैं और सेम टू सेम इनका भी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। मिस्टर निरंजन साहू, निरंजन साहू ये उड़ीसा से हैं, इनका भी टर्म्स एंड कंडीशन सेम है, जो भी है सब पहले जो वर्क परमिट में बताया गया था सेम टू सेम वैसे ही है। मिस्टर राजेंद्र कुमार शर्मा, मिस्टर राजेंद्र कुमार शर्मा, इनका भी टर्म्स एंड कंडीशन सेम है और ये हरियाणा से हैं। मिस्टर संतोष कुमार सेठी, संतोष कुमार सेठी उड़ीसा से हैं। मिस्टर सुखबीर सिंह, मिस्टर सुखबीर सिंह जी ये राजस्थान से हैं, इनका भी टर्म्स एंड कंडीशन सेम है। मिस्टर उत्तम कुमार विश्वास, उत्तम कुमार विश्वास ये उड़ीसा से हैं, इनका भी सेम टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। मिस्टर चिंतन पटेल, मिस्टर चिंतन पटेल ये वडोदरा से हैं। सो दोस्तों ये जो सभी लोग जिनके वर्क परमिट आए हैं सब लोगों को बहुत बहुत बधाई, क्योंकि काफ़ी इंतज़ार किया और इंतज़ार का फल फाइनली आया। तो डेफिनेटली इंतज़ार का फल बहुत मीठा होता है, सभी लोग बोलते हैं और सच में मीठा होता है, क्योंकि आज हमें काफ़ी खुशी हुई है और उन लोगों को भी खुशी हुई है जब मैंने उनको वर्क परमिट फॉरवर्ड किया और उसके बाद में जब कॉल किया तो डेफिनेटली सभी खुशी से मिस प्रसन्न थे और उन्होंने कॉल पर बहुत अच्छे से हमें फीलिंग हुई कि उनको काफ़ी खुशी हो रही थी, क्योंकि समय काफ़ी हो रहा था और एक प्रकार से ये लग रहा कि लग रहा था कि शायद काम होगा कि नहीं होगा, क्योंकि यूक्रेन और रशिया का वॉर चल रहा है।
अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि यूक्रेन रशिया का वार, जैसा कि आप न्यूज़ में देख रहे होंगे कि उसका असर कम होता जा रहा है। यहाँ पर मैं आपको एक छोटी सी घटना बताता हूँ। वहाँ पर एक मेरे मित्र हैं, मित्र को मैंने फ़ोन किया, उन्होंने बोला कि अभी एक कंपनी में यूक्रेन के काफ़ी सारे लोग थे, उसमें से छः लोग अभी यूक्रेन गए हैं। मीन्स यूक्रेन के लोग जो पोलैंड में काम कर रहे थे उसमें से छः लोग यूक्रेन वापस गए हैं, क्योंकि वहाँ पर उनके फैमिली में किसी की डेथ हो गई थी, तो वो डेथ जो सेरेमनी होती है अंतिम संस्कार के लिए गए। अब इस घटना को अगर आप देखोगे तो आपको कितना आइडिया लग जाएगा कि अभी क्या सिचुएशंस हैं। अगर बहुत ही भयानक सिचुएशन होती तो कोई भी इंसान अपनी जान को खतरे में डाल के वापस वहाँ नहीं जाता। वहाँ पर अभी चीज़ें नॉर्मल होने लगी हैं। अगर वो वहाँ पर जा रहे हैं तो ट्रांसपोर्ट चालू है, अगर वो वहाँ पर जा रहे हैं तो उनको ये होगा कि वो संस्कार करके वापस आ जाएंगे, मीन्स उन्हें उम्मीद है कि उन्हें कुछ नहीं होगा। सो दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। वार है नो डाउट, इसका कोई मिस ऐसा नहीं कि हम इसको डिनाई कर रहे हैं, लेकिन पॉइंट ये कि जो पहले भयानक सिचुएशन थी वो अभी काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ गई है और धीरे धीरे करके ये ख़त्म भी हो जाएगा और वापस जो पटरी पर लाइन है उस हिसाब से शुरू हो जाएगी। क्योंकि मेन चीज़ क्या है कि जो अभी तबाही हो गई है उसमें यूक्रेन में, वापस लोग आएंगे फिर उसको दोबारा नए सिरे से शुरू करेंगे। पोलैंड में यूक्रेन के 22 लाख लोग हैं जो वहाँ पर अभी right now as a refugee हैं, शरणार्थी के रूप में। तो जो भी वहाँ पर Jobs अवेलेबल हैं उस पर टेम्परेरी रूम में अभी उन लोगों ने काम करना शुरू किया और इसके लिए पोलैंड गवर्नमेंट ने भी उनको परमिट किया कि उनको बिना वर्क परमिट के उन्हें directly simple means temporary base पर कंफर्मेशन दे दिया जाएगा। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि 22 लाख लोग जो हैं वहाँ पर वो अभी लोकल जॉब कर रहे हैं और अभी जैसे सिचुएशन नॉर्मल हो जाएगी तो ज़्यादा तो नहीं, कम से कम 50% लोग अपने वतन वापस चले जाएंगे। 50% लोग चले जाएंगे तो जो Jobs हैं वो वापस वैसे ही स्थिति में आ जाएंगी, लेकिन पूरी Jobs तो नहीं आएंगी, कुछ Jobs पे तो असर रहेगा, बट फिर भी सिचुएशंस काफ़ी नॉर्मल हो जाएगी और अभी भी कई क्लाइंट के पास रिक्वायरमेंट्स हैं। सो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट मैसेज था, इसलिए बताना बहुत ज़रूरी था। इन लोगों को बहुत बहुत बधाई सभी लोगों को, क्योंकि ये आप लोगों का ही धैर्य का परिणाम है, आप लोगों के ट्रस्ट और विश्वास का परिणाम है कि आप लोगों ने धैर्य रखा, आपका प्रोसेस हुआ, आपका वर्क परमिट आया। और जो लोग अभी प्लान कर रहे हैं, अभी हमारे पास में कुछ और भी प्रोफाइल्स आने वाली हैं जिनके लिए हम आपको मे बी हो सकता है दो या तीन दिन के अंदर या चार मिस जैसे हमारे पास में मिस वैकेंसी की डिटेल आ जाएगी वैसे हम आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट करेंगे। और जो लोग भी इसमें प्लान करने वाले हैं वो उसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों रिक्वायरमेंट्स अभी हमारे पास में होंगी, अगर कंस्ट्रक्शन कंपनी सेम एम्प्लॉयर के लिए होगी तो हम नॉर्थ इंडिया कोलकाता के कैंडिडेट्स नहीं लेंगे, लेकिन अगर हमारे जो दूसरे एम्प्लॉयर से हमारे पास में रिक्वायरमेंट्स आ रही है जो कि हम आपको दो या तीन दिन के अंदर अनाउंस करेंगे, अगर उसकी रिक्वायरमेंट हमारे पास में आती है, वो डिटेल हमें अच्छी लगती है, तो डेफिनेटली उसके लिए हम पैन इंडिया से कैंडिडेट्स लेंगे, चाहे वो नॉर्थ इंडिया के हों, कोलकाता के हों या फिर साउथ इंडिया के हों, क्योंकि उसमें से हम रेशियो मेंटेन करेंगे। मीन्स कैंडिडेट जरूर लेंगे लेकिन रेशियो मेंटेन करेंगे। 50% लोग नॉर्थ इंडिया मीन्स दिल्ली और कोलकाता वीएफएस के लिए लेंगे और 50% लोग मुंबई और साउथ इंडिया के लिए लेंगे। सो दोस्तों इससे रेशियो मेंटेन होगा और किसी को भी विलंब नहीं होगा, लेट नहीं होगा, कंपनी के पास भी मैन पावर टाइम पर पहुंचेगा। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा? मुझे उम्मीद है कई लोगों कई लोगों में एक उम्मीद जाग जाएगी, एक खुशी की लहर आ जाएगी, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और काफ़ी समय से इस चीज़ का इंतज़ार किया जा रहा था कि तीन महीने कोई भी एक्टिविटी नहीं है, सिर्फ दिसंबर में एक वीज़ा लगा था और जनवरी मार्च स्टार्टिंग में दो वर्क परमिट आए थे, इसके अलावा कोई भी बीच में एक्टिविटी नहीं थी, तो इसलिए कई लोगों को निराशा होने लगी थी। लेकिन ये वीडियो उनमें नई ऊर्जा का संचार करेंगे और जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो प्लान कर सकते हैं, जो लोग अप्लाई अप्लाइड कर चुके हैं वो लोग डेफिनेटली अब धैर्य से अपनी तैयारी करेंगे। अब जिन लोगों का वर्क परमिट आ गया, इन सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि वो लोग अपने पीसीसी तैयार कर लें। सभी लोग अपना पीसीसी तैयार कर लें, जिसका पीसीसी तैयार है वो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो पीसीसी तैयार कर लें। और पीसीसी तैयार करने के बाद जो बैंक बैलेंस वाला पार्ट है उसको प्रॉपर मेंटेन रखें और अपने डॉक्यूमेंट्स को अपोस्टल करवा के रखें। बाकी जो डॉक्यूमेंटेशन वाला पार्ट मैं सबको इंडिविजुअल एक मैसेज करूंगा, उस मैसेज के हिसाब से आप उसको फॉलो कीजिए, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, उसके हिसाब से आपको रेडी होना होगा। अगले महीने आपकी हार्ड कॉपी आने वाली है, हार्ड कॉपी आने के बाद हम इमीडिएटली आप लोगों का अपॉइंटमेंट्स ले लेंगे। दिल्ली और कोलकाता का सभी का अपॉइंटमेंट कोलकाता में जाएगा और साउथ इंडिया का सभी का अपॉइंटमेंट हम मुंबई में लेने वाले हैं, जिसमें से वेस्ट पार्ट और साउथ पार्ट दोनों आ जाएगा। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा, पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।